Hello everyone guys आज हम बात करने वाले हैं J-Main's के Application Form की देखो जब तुम Application Form बरते हो तो याँ तुमको जो Document's होते हैं वो Upload करने पड़ते हैं ज Desde तुमको अपना Photo Upload करना पड़ता है अपना Signature Upload करना पड़ता है अपना कास्ट का Certificate होता है वो upload करना पड़ता है, अगर तुम PWD candidate हो तो या तुमको उसका certificate upload करना पड़ता है, तो या जो तुम्हारी जो documents होते हैं, इनका क्या size तुमको रखना पड़ता है, तो या तुम अगर Gmail का form बढ़ने वाले तो definitely तुम क्या है इस वीडियो को देखो, और जब तुम form बढ़न size रहना चाहिए, वो रहना चाहिए 10KV से 200KV के बीच का, तो 10KV से 200KV के बीच का क्या है तुमारा size रहना चाहिए, और जो यह भी ध्यान रखना, जो photo तुम application form में upload करने वाले हो, उसकी क्या है, जो heart copy है, वो भी जरूर अपने पास करवा लेना, जिससे की, जो heart copy है, वो तुम admit card में लगा सको, अब दोको second point में हम बात करते है, sign की, दोको अगर तुमारे sign के अगर हम बात करते है, scan copy की, तो वो तुमारे पास होना चाहिए size उसका 4KV से 30KV, तो signature का जो scan copy है, वो होना चाहिए, तुमारे पास 4KV से 30KV के बीच का, अब हम बात करते है, category की, जसे OVC में आते हो, या SC में हो, या Sen T में हो, तुमारे size होना चाहिए, image का रहना चाहिए, 50KV से 300KV के बीच का, 50KV से 300KV के बीच का, और अगर तुम PWD candidate हो, तो जddर तुमारे size को note करके रखो, और इसके according अपने images को क्या, पूरा प्लान कर लो, उसके बाद फॉर्म बढ़ना कर श्टार्ट करो, और इसके रिगार कि तुम्हारा कोई भी confusion, कोई भी doubt है, तो नीचे comment और से comment करके पूछ सकते हो, and thanks watching this video.